Hey everyone, welcome back to the channel, this is Anu. और इस वीडियो में देखो हम आपका Financial Accounting के थ्योरी के Important Questions को डिस्कस करने वाले हैं। देखो ये आपका वन शॉट वीडियो है, ठीक है। इसमें सारे टॉपिक्स हैं जो भी थ्योरी से इंपॉर्टेंट लगे मेरे को, मैंने सारे टॉपिक्स इसी वीडियो में डाले हैं। और देखो ये मैंने नया वीडियो नहीं बनाया, आप लोग बार बार वन शॉट वन शॉट के लिए बोल रहे थे, तो देखो पहले से ही मैंने सारे टॉपिक्स अपलोड कर रखे हैं, बट वो अलग अलग पार्ट्स में है, तो मैं उन्हीं पार्ट्स को कंबाइन करके जस्ट ये आपको वन शॉट दे रही हूँ, ठीक है। इस वीडियो को अच्छे से दो तीन बार देख लेना, आपको सारे टॉपिक्स बिल्कुल अच्छे से रिवाइज हो जाएंगे। और यही मेन टॉपिक्स हैं, ठीक है। इनके अलावा अगर एक आधा कोई टॉपिक आता है आपका थ्योरी का एग्जाम में, तो आप उसे खुद से बना के लिख सकते हो, ठीक है।
जिसमें सबसे पहला है कि आपको ये पता होना चाहिए अकाउंटिंग क्या होती है, अकाउंटिंग की डेफिनेशन। तो अकाउंटिंग की डेफिनेशन है, accounting is a systematic process of identifying, measuring, recording, classifying, summarising, interpreting and communicating financial information to its users, ठीक है। इसका मतलब अकाउंटिंग एक ऐसा सिस्टमेटिक प्रोसेस है जिसमें हम ट्रांजैक्शंस को आइडेंटिफाई करते हैं, फिर उसको मॉनेटरी टर्म्स में मेज़र करते हैं, जर्नल में रिकॉर्ड करते हैं, फिर सेम नेचर की ट्रांजैक्शंस को एक साथ लिखते हैं, ठीक है। उसके बाद सबको एनालाइज करके इंटरप्रेट किया जाता है और लास्ट में उसको कम्युनिकेट करते हैं हम कंपनी के एक्सटर्नल और इंटरनल यूज़र्स को, ठीक है। ये होता है हमारा अकाउंटिंग। नेक्स्ट जो क्वेश्चन बनता है इस यूनिट से वो है एक अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन के क्या क्वालिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकते हैं। तो सबसे फर्स्ट है यहाँ पे reliability. Accounting information must be reliable. Accounting information जो आपकी रिलायबल होनी चाहिए, तभी जो इन्वेस्टर्स हैं, क्रेडिटर्स हैं, लोगों को ट्रस्ट होगा आपके बिजनेस पे, ठीक है, तभी तो वो इन्वेस्ट करेंगे। अगर इन्फॉर्मेशन रिलायबल नहीं होगी तो उनके मन में डाउट आ जाएगा कि पता नहीं इस बिज़नेस की फाइनेंशियल कंडीशंस सही हैं भी कि नहीं, बिज़नेस अच्छे से चल भी रहा है कि नहीं। तो जब आप कोई भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हो तो उसके साथ डॉक्यूमेंट्स अटैच कर दो, जिससे लोगों को लगे कि हाँ ये सच है, और प्रूफ दो आप उस बात का कि आपने जो भी इन्फॉर्मेशन दी है वो सही है, तभी वो रिलायबल इन्फॉर्मेशन मानी जाएगी, ठीक है। सेकंड है रेलेवेंस। अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन रेलेवेंट होनी चाहिए, मतलब जो लोगों के लिए यूज़फुल हो। अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन रेलेवेंट कब होगी? सपोज करो कोई आपके बिजनेस में इन्वेस्ट करना चाहता है, तो वो क्या चेक करेगा? वो आपकी profit and less, profit and loss statement check करेगा, बैलेंस शीट चेक करेगा। अब वहाँ पे आप उसे कैश फ्लो स्टेटमेंट दिखा रहे हो तो वो उसके लिए रेलेवेंट नहीं है, वो उसके किसी भी काम की नहीं है। तो अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन रेलेवेंट होनी चाहिए, ठीक है। थर्ड है आपका अंडरस्टैंडेबिलिटी। अंडरस्टैंडेबिलिटी से मतलब है, देखो जिन्होंने अकाउंट्स करी हुई है या पढ़ी हुई है तो वो तो समझ लेंगे कि हाँ आपने ये ये टॉपिक बताया हुआ है, ये जर्नल है, ये लेजर है। लेकिन जो नॉर्मल लोग हैं जिनको नहीं पता, अकाउंट्स की इतनी नॉलेज नहीं है, तो उनके लिए चीज़ों को समझना मुश्किल हो जाएगा। अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं होनी चाहिए, इस तरीके से होनी चाहिए कि जो नॉर्मल लोगों को भी समझ में आए, ईजी टू अंडरस्टैंड हो, ठीक है। नेक्स्ट आता है कंपैरेबिलिटी। अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन कंपैरेबल होनी चाहिए। कंपैरेबल कब होएगी? जब आप अपने लास्ट टू थ्री इयर्स के जो इन्फॉर्मेशन है वो प्रोवाइड करोगे, तभी तो लोग उसको कंपेयर करेंगे ना कि हाँ लास्ट ईयर से इस ईयर आपका प्रॉफिट बढ़ा है कि नहीं बढ़ा है, कंपनी कैसी चल रही है, ठीक है। तो अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन कंपेरेबल होनी चाहिए।
नेक्स्ट आता है कंसिस्टेंट, ठीक है। अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन कंसिस्टेंट कब होगी, ठीक है, जब आप अकाउंटेंट ने किस तरीके से इंफॉर्मेशन को रिकॉर्ड किया है हर साल वो सेम रहनी चाहिए। देखो अगर इस साल आपने एस एल एम से डेप्रिसिएशन लगाया है और अगले साल आप डब्ल्यू डी वी से डेप्रिसिएशन लगा रहे हो तो वो तो वैल्यू अलग हो जाएगी ना, सही से कुछ भी पता नहीं चल पाएगा कि एक्चुअल में कितना डेप लगा था, ठीक है। जिस मेथड से आप पहले अकाउंट्स मेंटेन कर रहे थे आज अकाउंट्स मेंटेन कर रहे हो और आगे भी उसी मेथड से अकाउंट मेंटेन करोगे तभी तो कंसिस्टेंसी बनेगी और चीज़ों को समझने में आसानी होएगी। तो अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन में कंसिस्टेंसी का होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका यूज़फुलनेस। जितनी इन्फॉर्मेशन यूज़फुल है आप वही प्रोवाइड करो, फालतू की इन्फॉर्मेशन देने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जो लोगों के लिए यूज़फुल है आप उसे प्रोवाइड करो। जैसे आपकी कंपनी में ही अगर कोई मैनेजर है, ठीक है, या फिर कोई जैसे कंपनी में हायरिंग चल रही है एम्प्लॉयज़ की और वहाँ पे आप कॉस्ट एलोकेशन रिपोर्ट दिखा रहे हो तो उस चीज़ का कोई भी फ़ायदा नहीं है। तो जो यूज़फुल इन्फॉर्मेशन है आप वही प्रोवाइड करो, ठीक है। ये आपका अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन के क्वालिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। नेक्स्ट आपका जो क्वेश्चन बनता है वो है फंक्शंस ऑफ अकाउंटिंग। अकाउंटिंग के क्या-क्या फंक्शंस होते हैं, तो इसमें सबसे पहला है आपका रिकॉर्डिंग। यहाँ पे आप फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को आइडेंटिफाई करके उसको रिकॉर्ड करते हो, जिस बुक में रिकॉर्ड करते हो उसको हम जर्नल बोलते हैं, ठीक है। सेकंड फंक्शन है आपका क्लासीफाइंग। अब सेम नेचर की जो ट्रांजैक्शंस है, सारी सेल्स की ट्रांजैक्शंस को सेल्स बुक में लिखते हो, परचेज की ट्रांजैक्शंस को परचेज बुक में रखते हो, जिसको हम लेजर बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्लासीफाइंग का काम होता है। अब नेक्स्ट आता है आपका समराइजिंग। जब चीज़ों को रिकॉर्ड कर लिया, क्लासीफाई कर लिया, तब उसके बाद आप सब कुछ लास्ट में समराइज़ करते हो। जैसे ईयर के एंड में बैलेंस शीट बनाते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते हैं, ट्रेडिंग अकाउंट बनाते हैं, ट्रायल बैलेंस बनाते हैं, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो चीज़ों को समराइज़ करते हैं इस फंक्शन में, ठीक है। फोर्थ है आपका एनालाइज एंड इंटरप्रेट। अब जब सब कुछ आपने रिकॉर्ड कर लिया, क्लासीफाई कर लिया, चीज़ों को समराइज़ कर लिया, तब आप लास्ट में उस डेटा को एनालाइज करते हो और उसको एक प्रॉपर मैनर में, एक यूज़फुल मैनर में रेडी करते हो, क्योंकि उसी इन्फॉर्मेशन के बेस पे आप फ्यूचर प्लानिंग करते हो, आगे कौन-कौन सी पॉलिसीज़ एग्जीक्यूट करनी है, क्या-क्या प्लान्स बनाने हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है आपका कम्युनिकेट। लास्ट में जब आपने सब कुछ कर लिया तब आप इसको अब बाहर लोगों तक पहुँचाते हो, इस सारी इन्फॉर्मेशन को इंटरनल और एक्सटर्नल यूज़र्स तक पहुंचाते हो। जो इंटरनल यूज़र्स हैं इस इन्फॉर्मेशन के, वो तो बिज़नेस को मैनेज करने के लिए इस इन्फॉर्मेशन को यूज़ करेंगे, और जो एक्सटर्नल यूज़र्स हैं वो देखेंगे कि कैसी है आपकी कंपनी की या बिज़नेस की पोजीशन, और फिर तभी आपके बिज़नेस में इन्वेस्ट करेंगे, उस चीज़ के लिए वो इस इन्फॉर्मेशन को यूज़ करते हैं। अब नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आता है कि एक्रूअल बेसिस और कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है। तो एक्रूअल बेसिस जो अकाउंटिंग होती है उसमें आप कैश और क्रेडिट ट्रांजैक्शंस दोनों को रिकॉर्ड करते हो, और कैश बेसिस में आप सिर्फ कैश ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करते हो, ठीक है। एक्रूअल में prepaid expense, outstanding expenses, accrued income और इनकम रिसीव्ड इन एडवांस को भी आप एडजस्ट करते हो, ठीक है, उनकी एंट्री करते हो, और कैश बेसिस में आप ये सब नहीं करते हो, ठीक है।
और एक्रूअल बेसिस में जो प्रॉफिट और लॉस है वो बिल्कुल एक्यूरेट शो होता है, क्योंकि आपने सारी ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड करी है, प्रीपेड वाली भी, आउटस्टैंडिंग वाली भी, क्रेडिट वाली भी, ठीक है, कैश वाली भी। और जो कैश बेसिस है उसमें करेक्ट प्रॉफिट और लॉस नहीं पता चल पाता है, क्योंकि आपने आधी ट्रांजैक्शंस तो रिकॉर्ड नहीं करी होती है, प्रीपेड वाली, एक्रूड वाली, इनकम रिसीव्ड इन एडवांस वाली, ये सारी चीज़ें आप कैश बेसिस में इंक्लूड नहीं करते हो, इसलिए यहाँ पे आपका करेक्ट प्रॉफिट और लॉस स्टेटमेंट नहीं बन पाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट है कि आपका टेक्निकल नॉलेज होनी चाहिए एक्रूअल बेसिस ऑफ अकाउंटिंग में, क्योंकि यहाँ पे आप प्रॉपर अकाउंट्स मेंटेन करते हो तो जिस बंदे को पूरी नॉलेज है अकाउंट्स की वही अकाउंट्स यहाँ पे बना सकता है। कैश बेसिस में तो कोई भी नॉर्मली लिख, लिख सकता है कि हाँ आज कैश के, कैश में इतना सामान आया या फिर इतना सामान गया, तो वो तो नॉर्मल पर्सन भी रिकॉर्ड कर सकता है। यहाँ पे कोई भी टेक्निकल नॉलेज नहीं चाहिए होती है, ठीक है। अब accrual basis of accounting recognised है अंडर कंपनीज एक्ट 2013, और जो कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग है वो रिकॉग्नाइज्ड नहीं है कंपनीज एक्ट के द्वारा, ठीक है। अब नेक्स्ट है आपका एक्सेप्टेबिलिटी। देखो एक्रूअल बेसिस ऑफ अकाउंटिंग जो है वो ज़्यादा एक्सेप्टेबल है as compare to cash basis, क्योंकि इसमें आपका correct asset correct liability show होती है, क्योंकि आप सब कुछ रिकॉर्ड कर रहे हो, यहाँ पे आपके करेक्ट इनकम और करेक्ट एक्सपेंस का भी पता चल पाता है, तो ये ज़्यादा एक्सेप्टेबल मानी जाती है जब लार्ज स्केल पे बिजनेस किया जा रहा होता है तब, ठीक है। और जो कैश बेसिस है वो छोटे मोटे लोग जो सोल प्रोपराइटरशिप करते हैं या फिर और कोई छोटा मोटा बिजनेस कर रहे हैं तो उसमें वो लोग यूज़ कर लेते हैं नॉर्मली रिकॉर्ड करने के लिए कि उनका कितना खर्चा हुआ या फिर कितना प्रॉफिट हुआ, ठीक है।
सबसे पहला कि अकाउंटिंग प्रोसेस, आपका अकाउंटिंग प्रोसेस क्या होता है, ठीक है। तो अकाउंटिंग प्रोसेस में सबसे पहला जो आपका काम है वो होता है identifying financial transactions. Financial transactions को आइडेंटिफाई करना, ठीक है। मतलब जो ट्रांजैक्शंस मॉनेटरी टर्म्स में मेज़र करी जा सकती हैं, मनी के टर्म्स में आप जिनको कैलकुलेट कर सकते हो, हम अकाउंट्स में सिर्फ उन्हीं ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करते हैं। तो सबसे पहला काम आपका यही है कि फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को आइडेंटिफाई करना। फिर सेकंड इसका प्रोसेस है वो है रिकॉर्डिंग द फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस. अब आपने पहचान ली कि कौन सी ट्रांजैक्शंस फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस है, तो अब आप उनको रिकॉर्ड करते हो, और रिकॉर्ड किस में करते हो, जर्नल में, ठीक है। अब एक बार उन सारी ट्रांजैक्शंस को आपने जर्नल में रिकॉर्ड कर लिया, उसके बाद आप उसे क्लासीफाई करते हो। सेम नेचर की ट्रांजैक्शंस को सेम जगह पे लिखते हो। आप इलेवेंथ क्लास से करते हुए आ रहे हो, आपको पता होगी ये चीज़। सेल्स बुक में सारी सेल्स की ट्रांजैक्शंस होती हैं, परचेज बुक में सारी परचेज की, जो हम लेजर बनाते हैं, लेजर पोस्टिंग करते हैं, ठीक है, तो उसे उसे हम बोलते हैं क्लासीफाइंग, ठीक है। नेक्स्ट अब आपका काम आता है कि आपने सब कुछ जब क्लासीफाई क्लासीफाई कर दिया तो ईयर के एंड में जब आप चीज़ों को समराइज़ करते हो, ट्रायल बैलेंस बनाते हो,
Trading and profit and loss account बनाते हो, बैलेंस शीट बनाते हो, चीज़ों को जब समराइज़ करते हो, टोटल कितना आपका नुकसान हुआ, कितना प्रॉफिट हुआ, वो सारी चीज़ें जब एंड में आप उसको समराइज़ करते हो, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं समराइजिंग, ठीक है। अब इसमें नेक्स्ट जो स्टेप होता है वो होता है एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन। अब आपने जब सब कुछ समराइज़ कर लिया तब आप उसको एक यूज़फुल मैनर में प्रेजेंट करते हो, उसको एनालाइज करते हो उस सारे डेटा को और उसका इंटरप्रिटेशन करते हो, ठीक है, जिससे पता चल पाती है कि बिज़नेस की क्या पोजीशन है, कितना प्रॉफिट हुआ है, बिज़नेस के पास अभी कितनी वेल्थ है, ठीक है। अब नेक्स्ट इसका जो स्टेप है वो है कम्युनिकेशन। लास्ट में फिर आप इस सारी इन्फॉर्मेशन को, इस सारे डेटा को इंटरनल और एक्सटर्नल यूज़र्स तक पहुंचाते हो, जिसे हम बोलते हैं कम्युनिकेशन, ठीक है। तो ये आपका अकाउंटिंग प्रोसेस है पूरा, जो कि आप इलेवेंथ क्लास से पढ़ते हुए आ रहे हो, तो कुछ भी नया नहीं है इसमें, बस एक बार रिवाइज़ कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बनता है कि डबल एंट्री सिस्टम क्या होता है। ये भी आपको पता है कि हर ट्रांजेक्शन का दो जगह इम्पैक्ट पड़ता है। एक अगर एक जगह वो ट्रांजेक्शन क्रेडिट हो रही है तो दूसरी साइड पे वो डेबिट भी होएगी। इसे ही हम डबल एंट्री सिस्टम बोलते हैं, डबल एंट्री बुक कीपिंग बोलते हैं, ठीक है। Every transactions has two aspect, debit and credit, ठीक है। जैसे कि सपोज करो आपने कोई सामान परचेज करा, कोई भी गुड्स परचेज करें, ठीक है, तो अब आपने गुड्स परचेज करें तो आपके पास गुड्स आएंगे और बदले में आपके पास से कैश जाएगा, ठीक है। तो दो इम्पैक्ट्स हुए ना एक ट्रांजेक्शन के, इसे बोलते हैं डबल एंट्री सिस्टम, ठीक है। अगर एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन आता है तो इसको अच्छे से एक्सप्लेन करके और साथ में दो तीन एग्जांपल्स लिख देना। और हाँ, ये क्वेश्चन कभी भी पूरा खुद से मतलब ट्वेंटी मार्क्स में नहीं आएगा, ऑप्शन में ही आएगा, इसके साथ पार्ट में दे रखा होगा, पार्ट ए पार्ट बी, तो ये टेन मार्क्स का क्वेश्चन बनता है, उससे ज़्यादा का नहीं बनेगा आपका।
कि डेप्रिसिएशन होता क्या है, डिफाइन डेप्रिसिएशन। तो डेप्रिसिएशन आपको पता है, पहले से आप पढ़ते आ रहे हो। Depreciation means falls in the value of tangible fixed assets because of its usage और विद एफ्लेक्स ऑफ टाइम और ड्यू टू ऑब्सोलेसेंस और एक्सीडेंट, ठीक है। मतलब fix tangible assets, tangible assets आपको पता है ना कौन सी होती है, जो कि दिखती हैं, जिनको हम टच कर सकते हैं, फील कर सकते हैं, उनको हम बोलते हैं फिक्स टेंजिबल एसेट्स। उनकी वैल्यू में कुछ अगर अमाउंट कम होता है, जैसे आपको पता है कोई भी चीज़ आप यूज़ करते रहते हो तो उसकी वैल्यू धीरे धीरे कम होती चली जाती है। अगर आपने कोई फर्नीचर लिया है वो भी आपका फिक्स टेंजिबल एसेट है, अब उसको आप टाइम के साथ यूज़ करते जाओगे तो वो पुराना होता जाता है और ख़राब होता जाता है, ठीक है। वैसे ही अगर आप कोई कंप्यूटर यूज़ कर रहे हो उसकी टेक्नोलॉजी पुरानी होती जाती है। इसके अलावा अदर कोई भी आप मशीनरी प्लांट कुछ भी यूज़ करते हो तो धीरे धीरे टाइम के साथ ना उसकी वैल्यू कम होती चली जाती है, उसी को हम डेप्रिसिएशन बोलते हैं। डेप्रिसिएशन के देखो रीजंस क्या होते हैं, सबसे मेन रीज़न तो यही है आप यूज़ कर रहे हो यूसेज, ठीक है। दूसरा है टाइम, क्योंकि कुछ जैसे कि टेक्नोलॉजी वाली जो चीज़ें होती हैं वो टाइम के साथ टेक्नोलॉजी अपडेट नहीं हो पाती है ना, तो उसमें भी ख़राबी आ जाती है, वो भी हमारा डेप्रिशिएट होता है, ठीक है। या फिर उसके अलावा अगर कोई एक्सीडेंट हो गया, मतलब टूट फूट गया, wear and tear, wear and tear हो गया आपका, ठीक है, कुछ भी हो गया, तो उससे जो एसेट की वैल्यू कम हो रही है उसे ही हम डेप्रिसिएशन बोलते हैं। क्लियर हो गया? अगर कोई डाउट है तो कमेंट में पूछ लेना, ठीक है।
नेक्स्ट इससे क्वेश्चन बन जाता है कि डेप्रिसिएशन को कैलकुलेट करने के कौन-कौन से मेथड्स होते हैं। तो वैसे तो देखो आठ, आठ मेथड्स होते हैं डेप्रिसिएशन को कैलकुलेट करने के, लेकिन आपके सिलेबस में दो ही मेथड्स हैं। एक है आपका स्ट्रेट लाइन मेथड जिसको फिक्स्ड इंस्टॉलमेंट मेथड भी बोलते हो आप लोग, सेकंड है आपका डिमिनिशिंग वैल्यू मेथड या फिर राइट डाउन वैल्यू मेथड जिसे आप बोलते हो। तो इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है ये भी पूछा जाता है कई बार, तो वो देखो। तो सबसे पहला डिफरेंस, जैसा कि आपको पता है कि स्ट्रेट लाइन मेथड में डेप्रिसिएशन जो है वो एसेट की ओरिजिनल कॉस्ट पे चार्ज किया जाता है और राइट डाउन वैल्यू मेथड में जो डेप्रिसिएशन है वो एसेट की राइट डाउन वैल्यू पे चार्ज किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट इसमें डिफरेंस होता है कि अमाउंट का। देखो स्ट्रेट लाइन मेथड में ना आप एक बार डेप्रिसिएशन निकाल देते हो वही रहता है हर साल बिल्कुल सेम, ठीक है। अगर इस साल दस हज़ार है अगले साल भी दस हज़ार, आने वाले दस सालों तक वो दस हज़ार ही रहेगा जब तक एसेट की लाइफ चल रही है, ठीक है। लेकिन राइट डाउन वैल्यू मेथड में ना ईयर वाइज जो डेप्रिसिएशन है वो कम होता चला जाता है। सपोज करो अगर इस साल दस हज़ार है अगले साल नौ हज़ार हो जाएगा, या फिर कुछ और कम हो जाएगा, या फिर नेक्स्ट ईयर एट, एट थाउजेंड हो जाएगा, उससे कम फिर सेवन हो जाएगा, मतलब ऐसे कम होता हुआ चला जाता है राइट डाउन वैल्यू मेथड के अंदर। अब नेक्स्ट आता है जीरो बैलेंस। देखो स्ट्रेट लाइन मेथड में ना एसेट की जो वैल्यू है वो बिल्कुल एंड में, जब आपका एंड ईयर आएगा ना एसेट की लाइफ जहाँ पे ख़त्म हो जाती है, अगर क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एसेट की लाइफ दस साल है तो उस दसवें साल पे ना एसेट की वैल्यू ज़ीरो हो जाती है। लेकिन राइट डाउन वैल्यू मेथड से अगर आप डेप्रिसिएशन चार्ज करते हो तो इसमें एसेट की वैल्यू कभी भी ज़ीरो नहीं होती है, ठीक है। और नेक्स्ट आप जब रिपेयरिंग कॉस्ट की बात करते हो तो देखो स्ट्रेट लाइन मेथड में ना स्टार्टिंग के ईयर्स में जो कॉस्ट है वो कम रहती है और एंड में ना कॉस्ट बढ़ जाती है, ठीक है। लेकिन वही अगर आप राइट डाउन वैल्यू मेथड की बात करते हो तो इसमें स्टार्टिंग में रिपेयरिंग कॉस्ट हाई रहती है और ईयर एंड होते होते धीरे धीरे कॉस्ट कम हो जाती है, ठीक है। फिर जब नेक्स्ट बात आती है मेथड कौन सा इजी है कौन सा हार्ड है, तो सबको देखो स्ट्रेट लाइन मेथड ही इजी लगता है क्योंकि इसमें आपको एक ही बार डेप्रिसिएशन निकालना होता है और हर साल सेम लगाते जाते हो। और जो राइट डाउन वैल्यू मेथड है वो थोड़ा सा टफ लगता है क्योंकि उसमें हर साल डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करना पड़ता है। तो देखो ये आपके कुछ मेजर डिफरेंसेस हैं दोनों मेथड्स में, एग्जाम में अच्छे से एक्सप्लेन करके आना एग्जाम्पल्स के साथ, ठीक है।
कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग और मैनुअल अकाउंटिंग में क्या डिफरेंस होता है? तो देखो कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग क्या होती है, देखो मैनुअल अकाउंटिंग में क्या करते हैं हम कि हम खुद से ही मतलब रजिस्टर्स में नोट डाउन करते हैं सारी ट्रांजैक्शंस को, एंट्रीज़ को, जिसको हम जर्नल बोलते हैं, ठीक है। और कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग में हम सारी अकाउंटिंग कंप्यूटर्स की, इंटरनेट की हेल्प से, सॉफ्टवेयर की हेल्प से करते हैं, उसे ही हम बोलते हैं कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग। तो देखो दोनों में डिफरेंस क्या होता है, सबसे पहले तो आपको दोनों को डिफाइन कर देना है, ठीक है। डिफरेंस में आपका जो फर्स्ट पॉइंट बनता है वह यही है कि पहले देखो मैनुअल अकाउंटिंग को आप लिख के डिफाइन कर दोगे कि मैनुअल अकाउंटिंग क्या होती है। इसमें देखो हम खुद से ही रजिस्टर्स में ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करते हैं और जिसको जिसमें हम रिकॉर्ड करते हैं उसको हम जर्नल बोलते हैं, आपको पता ही होगा। फिर हम उसकी लेजर पोस्टिंग करते हैं, ट्रायल बैलेंस बनाते हैं, बहुत सारी चीज़ें करते हैं, सब कुछ मैनुअली किया जाता है, ठीक है। और कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग में आपको पता है कि हम अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर की हेल्प से ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करते हैं। जैसे कि आपके यहाँ देखो, हमारे इधर सबसे फेमस जो सॉफ्टवेयर है अकाउंटिंग के लिए वो टैली है, तो देखो टैली में एंट्रीज करते हैं, ठीक है। अब सेकेंड डिफरेंस जो मेजर डिफरेंस आ जाता है इन दोनों में, मैनुअल अकाउंटिंग और कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग में, वो है लेजर अकाउंट्स बनाने का, ठीक है। देखो अगर हम मैनुअल अकाउंटिंग करते हैं तो उसमें तो हम पहले खुद से सारा जर्नल प्रिपेयर करते हैं, उसके बाद फिर ट्रांजैक्शंस को आइडेंटिफाई करके उनकी लेजर पोस्टिंग करते हैं। लेकिन अगर आप कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग में करते हो ना तो उसमें ये सारा प्रोसेस ऑटोमेटिकली हो जाता है, आपको अब अलग से कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। अब देखो जो मेजर डिफरेंस आता है ट्रायल बैलेंस के लिए वो क्या होता है, इसमें भी देखो आप सारे लेजर्स से सारी इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करते हो जितना भी आपने लेजर्स बनाए हैं, और फिर बाद में उनको ट्रायल बैलेंस में पोस्ट करते हो, ठीक है। लेकिन कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग में आपको ऐसा कुछ भी नहीं करना पड़ता है, वो ऑटोमेटिकली जो हमारा सॉफ्टवेयर आप जो भी यूज़ कर रहे हो उसमें ऑटोमेटिकली ट्रायल बैलेंस बन जाता है, ठीक है। अब आता है आपका एडजस्टमेंट एंट्रीज रिकॉर्ड में, ठीक है। अब देखो जब आप अकाउंट्स प्रिपेयर करते हो तो कभी-कभी कोई कोई मिस्टेक हो जाती है या फिर आप कुछ ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करना भूल जाते हो, तो काफ़ी सारी एडजस्टमेंट्स होती हैं। तो देखो जब आपको बाद में पता चलता है कि हाँ ये मिस्टेक हुई थी या ये ट्रांजैक्शन हमने रिकॉर्ड नहीं करी है, तब आप उसके लिए एडजस्टमेंट करते हो, ठीक है। तो मैनुअल अकाउंटिंग में आपको सारी एडजस्टमेंट्स खुद से करनी पड़ती हैं, सारी एडजस्टमेंट्स जो जनरल एंट्रीज पास करनी होती है वो आप खुद करते हो मैनुअली। कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग में देखो ऐसा नहीं होता है। इसमें देखो आपको जो सारी एडजस्टमेंट एंट्रीज़ है वो आपको पास करनी पड़ती है, आप जो भी सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हो उसके अंदर, ठीक है। उसके बाद वो ऑटोमेटिकली पोस्ट कर दी जाती है लेजर अकाउंट्स में, आपको लेजर अकाउंट्स में एक एक ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड फिर से नहीं करना पड़ता है। और मैनुअल अकाउंटिंग में आप देखो सारी एडजस्टमेंट खुद ही रिकॉर्ड करते हो और उसके बाद उन सारी एडजस्टमेंट को खुद ही लेजर में पोस्ट करते हो, ठीक है। ये था मेजर डिफरेंस आपका मैनुअल अकाउंटिंग और कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग में, जो कि एग्जाम में आ जाता है। अगर आप आता है ये क्वेश्चन तो कभी भी ये पूरा ट्वेंटी मार्क्स का नहीं आएगा, पार्ट में आएगा तो टेन मार्क्स से ज़्यादा का नहीं बनता है। और इसी के साथ में आपको कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग को डिफाइन करने के लिए भी बोल सकते हैं, तो आप पहले डिफाइन करके उसके बाद ये डिफरेंस बता सकते हो, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका बनता है वो क्या है, Explain the considerations which are required to be kept in mind while choosing accounting software. देखो आप अपनी फर्म है, आपकी कंपनी है या फिर बिजनेस जो भी है आपका, अगर आप उसके लिए अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर जब चूज़ कर रहे हो तो वहाँ पे आपको कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें होती हैं जो कंसिडर करनी होती है अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर को चूज़ करते टाइम, ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो इसका आंसर देखो, सबसे पहला तो देखो साइज़ है, the size of the business organisation.
आप जो भी आपकी ऑर्गेनाइजेशन है, बिजनेस है, कंपनी है, उसका कैसा साइज़ है, अगर स्मॉल कंपनी है या फिर बड़ा आपका बिजनेस है तो उस हिसाब से आप सॉफ्टवेयर चूज़ करोगे ना। अगर देखो आपका छोटा बिजनेस है तो वहाँ पे तो आपको कोई भी सॉफ्टवेयर चल जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आपका बिजनेस काफ़ी बड़ा है तो वहाँ पे आपको जो मल्टीटास्किंग सॉफ्टवेयर्स हैं वो यूज़ करने पड़ेंगे जिनमें आपको मल्टीपल फीचर्स मिलते हो, ठीक है। अब सेकंड आ जाता है ईज़ ऑफ यूज़। देखो यूज़ पे यहाँ पे डिपेंड करता है ना, क्योंकि हर किसी के पास उतनी अच्छी टेक्निकल नॉलेज नहीं होती है, तो सॉफ्टवेयर अगर यूज़ करने में लोगों को प्रॉब्लम आएगी तो वो काफ़ी आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा। तो यहाँ पे आप यही यही चीज़ कंसिडर करोगे कि मतलब जो भी आपका सॉफ्टवेयर है वो यूज़ करने में आसान हो, सिंपल हो, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड ना हो, ठीक है। अब आती है प्राइस की बात। अब अगर आपने नया नया बिजनेस स्टार्ट करा है तो वहाँ पे आपको और भी काफ़ी काफ़ी तरह के एक्सपेंसेस होते हैं, तो वहाँ पे आप चूज़ करोगे कि आपको मतलब एक सुटेबल प्राइस पे आपको सॉफ्टवेयर मिल जाए, ज़्यादा महंगा आप अफोर्ड नहीं कर सकते हो। लेकिन अगर आपके पास बजट बजट है अच्छा तो आप मतलब अच्छे सॉफ्टवेयर की तरफ, हायर प्राइस की तरफ भी जा सकते हो। लेकिन प्राइस आपको ध्यान में रखना पड़ता है कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन किस टाइप की है, तो आप उसी हिसाब से सॉफ्टवेयर को चूज़ करते हो। यहाँ पे प्राइस भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है, ठीक है। अब आती है सिक्योरिटी की बात। आजकल देखो साइबर क्राइम बहुत ज़्यादा चल रहा है और आप किसी भी वेबसाइट्स पे या सॉफ्टवेयर्स पे, ऐप्स पे कुछ भी अपना डेटा डालने से पहले आप सोचते हो कि कहीं वो डेटा लीक ना हो जाए या फिर कहीं आपके अकाउंट्स को हैक ना कर लिया जाए। तो यहाँ पे सिक्योरिटी भी बहुत ज़्यादा मैटर करती है कि आपका जो भी आप अकाउंटिंग ट्रांजैक्शंस कर रहे हो, आप जो भी डेटा उसमें सॉफ्टवेयर में आप यूज़ कर रहे हो वो कहीं भी बाहर लीक ना हो, उसे कोई भी आपको दिक्कत ना हो। तो सिक्योरिटी यहाँ पे मैटर करती है, ठीक है। अब नेक्स्ट आ जाता है आपका फीचर्स। अब देखो आपने जो भी सॉफ्टवेयर लिया, हर सॉफ्टवेयर के अपने अलग-अलग फीचर्स होते हैं, तो आपके लिए जो सॉफ्टवेयर आपको जो भी चाहिए, आपको जो फीचर्स आपके लिए सूटेबल रहेंगे, अगर उस सॉफ्टवेयर में वो फीचर्स हैं ही नहीं तो आप उस सॉफ्टवेयर को क्यों यूज़ करोगे। तो फीचर्स भी आपको ध्यान में रखने बहुत ज़रूरी होते हैं। तो जॉइंट वेंचर से जो क्वेश्चन पूछा जाता है, कई बार थ्योरी का क्वेश्चन बता रही हूँ मैं यहाँ पे आपको, वो पूछ लेता है कि जॉइंट वेंचर क्या होता है, जॉइंट वेंचर और पार्टनरशिप में क्या डिफरेंस होता है, जॉइंट वेंचर और कंसाइनमेंट में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है। तो ये आपका थ्योरी का क्वेश्चन बन जाता है इस यूनिट से। तो इसको आज हम इस वीडियो में इन्हीं दोनों क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि जॉइंट वेंचर क्या होता है। तो देखो जॉइंट वेंचर का मतलब होता है जब दो या दो से ज़्यादा लोग साथ में मिलके कोई बिजनेस का बिजनेस करते हैं, ठीक है, और उसका प्रॉफिट शेयर करते हैं, और वो प्रॉफिट कितना किसको मिलेगा वो पहले से उनका एग्रीड होता है, ठीक है। पहले से वो लोग डिसाइड कर चुके होते हैं कि इस हम ये बिज़नेस करेंगे, इससे इतना प्रॉफिट होएगा तो हम इस रेशियो में share करेंगे, ठीक है। उसे ही हम बोलते हैं जॉइंट वेंचर। और इसमें जॉइंट वेंचर के जो मेंबर्स होते हैं उनको हम को वेंचरर्स बोलते हैं। और जॉइंट वेंचर देखो पार्टनरशिप जैसा ही लगता है सुनने में, लेकिन ये एक्चुअली में पार्टनरशिप से थोड़ा सा डिफरेंस होता है, ठीक है। इसमें वो डिफरेंस क्या होता है वो देखते हैं। तो देखो जॉइंट वेंचर और पार्टनरशिप में सबसे पहला डिफरेंस तो ये होता है कि पार्टनरशिप जब आप एक बनाते हो, पार्टनरशिप फर्म बनाते हो, तो उसमें देखो फर्म का नाम होना मैंडेटरी होता है, ठीक है, ज़रूरी होता है आपको फर्म का नाम होना चाहिए। लेकिन अब आप जॉइंट वेंचर करते हो तो वहाँ पे फर्म नेम की कोई भी ज़रूरत नहीं है, आप वैसे ही प्रॉफिट्स बिजनेस बिजनेस करके प्रॉफिट शेयर कर सकते हो, ठीक है। सेकंड इसमें जो डिफरेंस आ जाता है, पार्टनरशिप देखो एक कंटिन्यूस नेचर की होती है। जब कोई भी पर्सन एक पार्टनरशिप फॉर्म करता है तो ठीक है, तो वो कभी भी ये सोच के नहीं करता है कि मेरा बिजनेस बंद हो जाएगा कुछ टाइम बाद। वो स्टार्टिंग में यही सोच के करता है कि हमारी पार्टनरशिप जो है वो काफ़ी लंबे टाइम तक चलेगी, ठीक है, कंटिन्यूस नेचर की होती है। लेकिन जॉइंट वेंचर में ऐसा नहीं होता है। जॉइंट वेंचर किसी एक पर्टिकुलर पर्पस के लिए किया जाता है और जैसे ही वो पर्पस ख़त्म होता है वैसे ही जॉइंट वेंचर ख़त्म हो जाती है आपकी, ठीक है। इसका एक एग्जाम्पल देखो, जैसे कि दो है, दो मेंबर्स है ए और बी, ठीक है, दोनों ने मिलकर डिसाइड करा एक कॉलेज बिल्डिंग का उनको कंस्ट्रक्शन का काम मिला था, ठीक है, उनको एक कॉलेज की बिल्डिंग बनानी थी। तो दोनों ने अपनी अपनी कैपिटल लगा के ए लाया साठ हज़ार, बी लाया चालीस हज़ार और मिल के वो बिल्डिंग बनानी उन्होंने स्टार्ट कर दी। बिल्डिंग बन गई। उसके बाद उन्होंने डिसाइड करा था कि जब बिल्डिंग बन जाएगी उसका जो भी उनको इनकम होएगी, प्रॉफिट मिलेगा, वो अपना उस रेशियो में शेयर करेंगे जिस रेशियो में उन्होंने कैपिटल लगाई है, ठीक है। तो फिर जब बिल्डिंग बन जाती है दोनों अपना अपना प्रॉफिट्स लेके अपने घर जा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे जॉइंट वेंचर यहीं ख़त्म हो जाती है जैसे ही कॉलेज की वो बिल्डिंग कंप्लीट होएगी। लेकिन पार्टनरशिप में ऐसा नहीं होता है, पार्टनरशिप कंटिन्यूस नेचर की होती है, ठीक है। थर्ड इसमें जो मेजर डिफरेंस आ जाता है जॉइंट वेंचर और पार्टनरशिप में, वो देखो कि जो, जो आपका पार्टनरशिप है उसमें separate set of books maintain करने होते हैं। जो भी आप अकाउंटिंग करते हो पूरी उसकी separate set of books maintain करते हो, ठीक है। लेकिन जॉइंट वेंचर में ऐसा नहीं है, आपको कोई भी separate set of books maintain करना मैंडेटरी नहीं है। अगर आप चाहो तो कर सकते हो, नहीं चाहते तो आप अलग तरीके से भी अकाउंटिंग कर सकते हो, ठीक है। किसी भी एक को वेंचरर की बुक्स में आप सारी अकाउंटिंग कर सकते हो जॉइंट वेंचर के केस में, ठीक है। नेक्स्ट आपका जो डिफरेंस आ जाता है दोनों में वो है कि कोई भी पार्टनर ना एक सिमिलर बिजनेस अपना कैरी नहीं कर सकता। जिस बिजनेस के लिए आपने पार्टनरशिप फॉर्म करी है, ठीक है, पार्टनरशिप बनाई है, वही बिजनेस कोई और पार्टनर नहीं कर सकता अलग से, ठीक है। लेकिन जॉइंट वेंचर में ऐसा कुछ भी नहीं है, जो जितने भी को वेंचरर्स होते हैं वो अपना कोई भी बिजनेस कर सकते हैं सिमिलर नेचर का, ठीक है। नेक्स्ट इसमें डिफरेंस आ जाता है कि पार्टनरशिप में देखो रजिस्ट्रेशन कंपलसरी तो नहीं होता है, लेकिन ऐसा माना जाता है कि मतलब अगर आप रजिस्ट्रेशन करवाते हो तो वो ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, तो जो आपका रजिस्ट्रेशन है वो करवाना करवाना चाहिए पार्टनरशिप में, ठीक है। ऐसी आपको सलाह दी जाती है कि आप रजिस्ट्रेशन करवा लो, लेकिन मैंडेटरी नहीं होता है। और जॉइंट वेंचर में तो रजिस्ट्रेशन की कोई भी ज़रूरत ही नहीं होती है, इसमें रजिस्ट्रेशन होता ही नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट आपका डिफरेंस आ जाता है, जो लास्ट डिफरेंस है आपका पार्टनरशिप और जॉइंट वेंचर में, पार्टनरशिप में देखो एक माइनर को एज अ पार्टनर आप फर्म में एडमिट कर सकते हो, लेकिन जॉइंट वेंचर में आप एक माइनर को कभी भी कोवेंचरर नहीं बना सकते हो, वो जॉइंट वेंचर का मेंबर नहीं बन सकता है माइनर, क्योंकि वो इनकम्पिटेंट होता है कॉन्ट्रैक्ट के लिए। तो देखो ये आपका जॉइंट वेंचर और पार्टनरशिप में डिफरेंस है। अगर एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है तो आप सब ये पूरा लिख के आओगे और एक एक अगर आप चाहो तो एग्जाम्पल भी लिख सकते हो साथ में, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन बन जाता है कि जॉइंट वेंचर और कंसाइनमेंट में क्या डिफरेंस होता है। तो देखो कंसाइनमेंट क्या होता है, कंसाइनमेंट में एक पर्सन होता है वो अपने गुड्स, मूवेबल गुड्स, ठीक है, जो यहाँ से वहाँ मूव कर सकते हैं, ठीक है, वो उन गुड्स को किसी दूसरे पर्सन के पास भेजता है और कहता है कि आप इसे मेरे बिहाफ पे सेल करो, बदले में मैं आपको कमीशन दूंगा, ठीक है। तो यही होता है हमारा कंसाइनमेंट, जब एक बंदा दूसरे बंदे को अपने गुड्स देता है बेचने के लिए उसके बिहाफ पे और बदले में उसे गुड्स बेचने के कमीशन देता है, ठीक है। तो ये हमारा कंसाइनमेंट होता है। तो जॉइंट वेंचर और कंसाइनमेंट में क्या डिफरेंस होता है वो देखो। तो सबसे फर्स्ट डिफरेंस है आपका कि कंसाइनमेंट में देखो दो लोग होते हैं, एक कंसाइनर होता है, एक कंसाइनी होता है। जो अपने गुड्स भेज रहा होता है आगे बेचने के लिए वो होता है कंसाइनर, और जो उन गुड्स को लेता है और आगे सेल करता है कमीशन के बदले में, ठीक है, वो होता है हमारा कंसाइनी। जॉइंट वेंचर में देखो दो लोग भी हो सकते हैं और दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन कंसाइनमेंट में नॉर्मली टू पर्सन्स होते हैं। अब आता है नेक्स्ट डिफरेंस कि देखो कंसाइनमेंट में जो कंसाइनर और कंसाइनी का रिलेशनशिप है वो एक प्रिंसिपल और एजेंट का रिलेशनशिप है, ठीक है। यहाँ पे कंसाइनर जो है आपका, जो अपने गुड्स दे रहा है वो प्रिंसिपल माना जाता है, और जिसको गुड्स दे रहा है वो कंसाइनी हमारा, कंसाइनी हमारा यहाँ पे एजेंट माना जाता है, कंसाइनी प्रिंसिपल के बिहाफ पे काम करता है, ठीक है। लेकिन जॉइंट वेंचर में देखो ऐसा नहीं होता है, जो सारे मेंबर्स हैं जॉइंट वेंचर के उनका एक पार्टनरशिप जैसा रिलेशन होता है, ठीक है। वो आपस में को पार्टनर्स भी आप उसको बोल सकते हो, ठीक है, वो को वेंचरर्स कहलाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका डिफरेंस आ जाता है कि देखो कंसाइनमेंट में है वो एक लंबे टाइम के लिए होता है कंसाइनमेंट, ठीक है, लेकिन जॉइंट वेंचर ऐसा नहीं है। जॉइंट वेंचर में जैसे ही आपका जिस पर्पस के लिए आपने जॉइंट वेंचर फॉर्म करी थी, जैसे ही वो पर्पस आपका ख़त्म होता है वैसे ही जॉइंट वेंचर ख़त्म हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट आपका डिफरेंस आता है कि देखो कंसाइनमेंट में जो भी फंड्स लगते हैं, ठीक है, जो भी आपको कैपिटल की नीड लगती है, पैसे लगते हैं, वो सारा हमारा कंसाइनर प्रोवाइड करता है। लेकिन जॉइंट वेंचर में सारे इक्वल अपना अमाउंट लाते हैं, ठीक है, जितने भी हमारे को वेंचरर्स होते हैं वो अपना कंट्रीब्यूशन करते हैं, ठीक है, कैपिटल में। नेक्स्ट आता है आपका डिफरेंस कि कंसाइनमेंट में कंसाइनी को कंसाइनर के रूल्स फॉलो करने पड़ते हैं, ठीक है। कंसाइनर जो भी आगे से इंस्ट्रक्शंस देता है कंसाइनी का फ़र्ज़ है कि वो उनको फॉलो करे, ठीक है। लेकिन जॉइंट वेंचर में ऐसा नहीं होता है, सारे को वेंचर्स के पास इक्वल अथॉरिटी होती है डिसीजन मेकिंग की, ठीक है। नेक्स्ट आपका डिफरेंस आता है कि कंसाइनमेंट में आपका मूवेबल गुड्स होने चाहिए, ठीक है।
जो कंसाइनमेंट है वो मूवेबल गुड्स में डील करता है। यहाँ पे आप जैसे जो हमारे इंटेंजिबल गुड्स होते हैं, जैसे कि हमारे एसेट्स होती हैं, वो इसमें डील नहीं कर सकते हैं। जो गुड्स आप एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र कर सकते हो उन्हीं गुड्स में डील होती है कंसाइनमेंट में। जॉइंट वेंचर में देखो ऐसा नहीं है, वहाँ पे गुड्स की डील नहीं हो रही है, वहाँ पे अदर एक्टिविटीज़ के लिए जॉइंट वेंचर फॉर्म किया जाता है। जैसे कि आपको कोई कंस्ट्रक्शन वर्क करना है या फिर शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करना है, इस टाइप का वर्क जो होता है वो होता है जॉइंट वेंचर में। और कंसाइनमेंट में सेल की बात होती है, मूवेबल गुड्स यहाँ पे सेल किए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका डिफरेंस आता है कि कंसाइनमेंट में देखो जो भी प्रॉफिट होता है ना वो सारा कंसाइनर का होता है, कंसाइनर सारा प्रॉफिट लेता है और उस प्रॉफिट में से कंसाइनी को वो कमीशन देता है जितना उन्होंने डिसाइड कर रखा होता है। जॉइंट वेंचर में जो भी प्रॉफिट होता है वो सारा प्रॉफिट जितने भी उसके को-वेंचरर्स हैं वो मिलके आपस में बांट लेते हैं, ठीक है।
ये आपके सारे थ्योरी के Important टॉपिक्स हैं। इसके अलावा देखो न्यूमेरिकल्स के लिए आप लोग कंसाइनमेंट का न्यूमेरिकल आता ही आता है, तो कंसाइनमेंट का न्यूमेरिकल एक बार प्रैक्टिस कर लेना, जर्नल एंट्रीज एक बार देख लेना, सारी इजी इजी से ज़्यादा मुश्किल वाली नहीं, आपकी सेल्स की, परचेज़ की, सेल्स रिटर्न, परचेज रिटर्न, ठीक है, डेप्रिसिएशन की, ये सारी जर्नल एंट्रीज एक बार अच्छे से रिवाइज कर लेना।
नेक्स्ट आपका डिफरेंस आता है कि कंसाइनमेंट में देखो जो ओनरशिप होती है गुड्स की वो हमेशा कंसाइनर के पास होती है। और जॉइंट वेंचर में अगर कोई भी चीज़ है, ठीक है, तो उसकी ओनरशिप जॉइंट ओनरशिप रहती है, सारे को-वेंचरर्स उसकी ओनरशिप लेते हैं, ठीक है।
इसके अलावा देखो क्वेश्चन आपका बनता है कई बार ब्रांच अकाउंट का और कई बार जॉइंट वेंचर का तो बहुत कम ही न्यूमेरिकल बनता है, बट मोस्टली आपका कंसाइनमेंट का न्यूमेरिकल हमेशा पूछा जाता है, तो एक बार कंसाइनमेंट का न्यूमेरिकल अच्छे से कर लेना।
नेक्स्ट आपका डिफरेंस आ जाता है दोनों में, कंसाइनमेंट और जॉइंट वेंचर में। आपका लास्ट डिफरेंस है कंसाइनमेंट के अकाउंट्स मेंटेन करने का हमारे पास बस एक ही मेथड होता है, लेकिन जॉइंट वेंचर में अकाउंट्स मेंटेन करने के आपके पास फोर मेथड्स होते हैं।
अगर आप ये थ्योरी भी अच्छे से कर लेते हो तो आपके सिक्सटी टू सेवेंटी मार्क्स आराम से आ जाएंगे।
ये लास्ट डिफरेंस है आपका।
सो बिल्कुल भी घबराना मत, पेपर अच्छे से अटेम्प्ट करके आना, जो भी क्वेश्चन आते हो सारे अटेम्प्ट करना, कोई भी मतलब खाली मत छोड़ना, ठीक है। आपको जो भी रिलेटेड पता हो टॉपिक से सारा लिख के आना और अच्छे मार्क्स आप स्कोर कर पाओगे। सो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना।